Hello and good evening all. आशा है आप सभी बहुत अच्छे होंगे और क्लास में जुड़ने का प्रयास कर रहे होंगे। तो एवरीडे की तरह जैसे जैसे आप क्लास में जुड़ते जाएंगे अपना प्रेजेंस शो करते जाएंगे। और अच्छी बात यह है कि आज काफ़ी बच्चे जो हैं वो जुड़ चुके हैं मेरे साथ, तो अच्छी बात है, वेरी गुड। और Jyotsna ji, Jyoti ji, Shrikant ji, Mohammad Shah ji, Shaheen ji, Khushboo ji, very good evening all of you. बहुत अच्छा लग रहा है कि आप लोग टाइम से आ गए हैं, मतलब एक अंदर जोश है सबके और जोश होना भी चाहिए। तो बाकी सब्जेक्ट्स की आप लोगों की तैयारी कैसी चल रही है, क्या चल रहा है और सब्जेक्ट्स में कोई दिक्कत अगर आ रही है तो वो भी बता सकते हैं। Pratiksha ji good evening, Tina ji good evening. Okay, बहुत अच्छी बात है कि सब कुछ बढ़िया चल रहा है और आप लोगों ने अभी तक तो टाइम टेबल एक बना लिया होगा। Good evening Rupali ji. Time table आपने बना लिया होगा, क्योंकि देखिए कोई भी काम को अगर हम शुरू करते हैं तो सबसे पहले प्लानिंग जो है, है ना, वो बहुत ज़रूरी होती है कि आपने क्या अपना टाइम मैनेजमेंट के लिए कुछ प्लानिंग की है, तो ये आप करिए। पैसेज की प्रैक्टिस में प्रॉब्लम हो रही, अच्छा तो इंग्लिश की क्लास तो हमारी क्लास के जस्ट बाद होती है, आप थोड़ा मैडम से हेल्प ले सकते हैं, सुखवंती मैडम इंग्लिश की क्लास लेती हैं, ठीक है, तो वहाँ आप अपना जो भी प्रॉब्लम है उनसे आप शेयर कर सकते हैं, बहुत अच्छा पढ़ाती हैं, ठीक है। तो आप नेक्स्ट क्लास जो है मेरी क्लास के जस्ट बाद आप वहाँ पे डिस्कस कर सकती हैं अपना जो भी इंग्लिश में पैसेज का जो भी आपको प्रॉब्लम आ रहा है वो उनसे डिस्कस कर सकती हैं।
तो ये हमारी जो क्लास होती है ये एवरी डे, इसकी टाइमिंग है सिक्स टू सेवन पी एम और मंडे टू सैटरडे हमारी क्लास होती है। रोहित जी भी आ गए, अंजलि जी भी आ गए, very good good evening all of you. ठीक है, तो आप लोगों को और किसी भी तरह का, हाँ EVS में कोई आप लोगों को प्रॉब्लम आ रही है किसी भी चीज़ के लिए तो वो बताइए, तो फिर मैं जो आ, आगे की क्लासेस है आपका अगर कोई प्रॉब्लम है तो उसको लेकर के भी बनाऊंगी, साथ में उसको भी ऐड कर दूंगी। जो पढ़ा रही हूँ वो तो पढ़ाऊंगी ही, प्लस और भी चीज़ें ऐड कर दूंगी मैं। ठीक है, तो ये है कि अगर आप लोगों को किसी भी, मुझे तो लग नहीं रहा है EVs में और कोई प्रॉब्लम आएगी, ऑलमोस्ट सारी चीज़ें तो मैंने करा दी हैं। अब देखिए question, एक question से दो तीन question जो निकल कर आते हैं वो भी मैं साथ साथ कराती हूँ और पूरा टाइम दे के पढ़ा रही हूँ। पढ़ाने को तो एक दिन में हम पचास प्रश्न पढ़ा दें आपको, लेकिन वो उस पचास प्रश्न का क्या फ़ायदा जब वो आपके समझ में ही ना आए, है ना। तो मैंने, मुझे लगता है पेडागॉजी तो हम लोगों ने बहुत अच्छे से टाइम लेकर के पढ़ा है, और अब वो जो पेडागॉजी हमने पढ़ी थी उसको एक बार, हाँ उसमें आप क्या करेंगे, थोड़ा फास्ट कर देंगे। जैसे ट्वेंटी ट्वेंटी मैं ले रही थी, अब हम आगे जब रिवीजन शुरू करेंगे एक दो दिन में तो हम उसको फोर्टी कर लेंगे, ठीक है, और पूरा रिवीजन कर लेंगे साथ में। तो उसमें आपको मैं डिस्क्राइब कुछ नहीं करूँगी, किसी भी तरह का उसमें जो भी समझाती हूँ कुछ नहीं करूँगी, फटाफट सिर्फ आपको आंसर करना है। तो वो चीज़ हम आगे स्टार्ट करेंगे। इससे क्या होगा कि जो कुछ भी मैंने पढ़ाया है वो सारा आपका रिवीजन हो जाएगा। नहीं, आज थ्री पी एम वाला जो क्लास है रोहित जी, वो नहीं हो पाई थी, मैडम की थोड़ी तबीयत ख़राब है तो वो नहीं ले पाई थी। उनका मैसेज आया था कि उनकी तबीयत ठीक नहीं है। I think आप लोगों को भी मैसेज तो आ गया होगा, जो टेलीग्राम पर तो मैडम डाल ही देती, मैंने वैसे नोटिस नहीं किया, बट मुझे पता था कि उनकी थोड़ी तबीयत ख़राब है तो इसलिए वो क्लास नहीं ले पा रही हैं। ठीक है, तो आप लोग तब तक क्या करिए, जिनके पुराने कोई भी वीडियोस छूट गए हैं सीडीपी के, वो आप वहाँ से वीडियो जा कर के देखिए, अपना वो टाइम मत ख़राब करिए। जैसे कभी-कभी हमारे साथ टेक्निकल इश्यूज हो जाते हैं, तो उस टाइम पे आप क्या करिए कि वो टाइम तो आपने सोच के रखा है कि मुझे सीडीपी के लिए देना है, बट अनफॉर्चुनेटली क्लास तो नहीं हो पाई, तो हम अपना टाइम क्यों ख़राब करें। ऐसा नहीं करना है कि अरे अब तो क्लास नहीं, चलो जाके एक नींद मार लेते हैं, ये नहीं करना है आपको, या चलो कहीं घूम आते हैं। आपको क्या करना है, उस टाइम पर सीडीपी की ही आप कोई क्लास देख लीजिए जो आप कभी मिस कर चुके हैं। आपने लिखा तो होगा ही किस किस डेट में आपने क्लासेस अटेंड की हैं, एक आप स्केड्यूल तो बना के ही रखते हैं, तो वैसे आप करके अपनी पढ़ाई जो है उस टाइम पे कर सकते हैं, टाइम को ख़राब होने से आप बचा सकते हैं। ठीक है, तो एजुकेशनल वेबसाइट फिलअप फॉर्म में आपका बहुत बहुत स्वागत है सभी का। भाई एक बार जाके लाइक का बटन ज़रूर दबा दीजिएगा, थोड़ा मोटिवेशन हमको मिल जाता है और खुशी मिल जाती है आप लोग को पढ़ा करके। तो मैं सोनाली, आपकी EVS टीचर, और हमारी जो क्लास की टाइमिंग है वो है six to seven P M every Monday to Saturday. और ये हमारी टीम है जिसमें सबको आप पहचानते हैं, रेगुलर आप क्लास अटेंड कर ही रहे हैं। ठीक है, और ये फ्री ऑफ कॉस्ट है आपकी क्लासेस, आपको सिर्फ सब्सक्राइब करके चैनल में घुस जाना है और हमारे साथ जुड़ जाना है, कुछ भी नहीं करना है इसमें। और और आज की जो हमारी क्लास है वो भी mcq बेस्ड ही है और ऑल ओवर पूरा हम इसमें बर्ड्स के बारे में ही आज देखेंगे। ये मैंने सेपरेट कर दिया है, बर्ड्स के बारे में बहुत क्वेश्चंस थे और रिपीटेड भी हैं क्वेश्चंस, तो इस कारण से ये मैंने एक सेपरेट ही बना दिया है बर्ड्स का ही पूरा, ठीक है। तो इसमें आपको पूरे ऑलमोस्ट बर्ड से रिलेटेड ही क्वेश्चंस मिलेंगे। तो चलिए आज के क्लास अब शुरू कर देते हैं और ध्यान से आंसर करिए, जहां जिसको जो समझ नहीं आएगा वो आप लोग फटाफट पूछते भी जाइए। और कोई अगर आपको ऐसा लग रहा है कि किसी टॉपिक में आपको प्रॉब्लम आ रही है तो बोलिए, उस पर मैं अलग से सेपरेट आप लोग की क्लास में जो भी डिस्क्राइब करना होगा, जो भी प्रॉब्लम होगा उसको समझा दूंगी, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं, फर्स्ट question ले लेते हैं। Which bird make nest between stones? कौन सा पक्षी पत्थरों के बीच घोंसला बनाता है? डव, भारतीय रॉबिन, डक या मोर? इंडियन रॉबिन या भारतीय रॉबिन को कलचिड़ी भी कहा जाता है। मैंने आप लोगों को पहले भी एक बार बताया है जब पढ़ाई हूँ तो। और डव को जो है हिंदी में फाख्ता भी कहा जाता है। तो अगर आप लोग notes बना रहे हैं तो साथ में लिखते भी जाएंगे। रोहित जी ने ए आंसर किया है, शाहीन जी ने बी आंसर किया है और प्रतीक्षा जी का ए आंसर है, वैभव जी का we answer है। ए और बी में थोड़ा कंफ्यूजन चल रहा है। ओके नाइस, ठीक है, तो ये कंफ्यूजन अभी दूर हो जाएगा और इसका राइट आंसर जो है वो है बी, ठीक है। जिन लोगों ने भी बी आंसर किया उनकी तो बल्ले बल्ले हो गई, ए वाले जो हैं वो आंसर उनके रॉन्ग हो गए हैं, बट कोई बात नहीं, जो गलती है उसको आपको सुधारना है। ये गलती क्यों हुई है उसका भी मैं कारण आपको बताऊंगी। पहले तो आप इसका हिंदी में भी नाम लिख दीजिए। जो डव है उसको हिंदी में कहते हैं फाख्ता, ठीक है, तो ये भी आपको नाम पता होना जरूरी है। हाँ, तो भारतीय रॉबिन जो है, इंडियन रॉबिन, उसको कलचिड़ी भी कहा जाता है और कलचिड़ी जो होती है वो पत्थरों के बीच में घोंसला बनाती है, ठीक है। जहाँ भी पत्थर वत्थर तिनके बिखरे हुए होते हैं वहाँ पे वो अपना घोंसला तैयार करती है। तो ये हो गई कलचिड़ी। और इसमें कंफ्यूजन डव को लेकर के क्यों हुआ है ये आपको आगे आने वाले जो क्वेश्चंस हैं उसमें पता चलता जाएगा। तो ए और बी में ही कंफ्यूजन था, बट इसका राइट आंसर जो है वो है बी। क्लियर हो गया, आगे बढ़ते हैं।
पक्षी अपनी गर्दन बहुत हिलाते हैं, यह है क्योंकि birds move their neck a lot, this is because the pupil of the eyes of the birds can not move. पक्षियों की आँखों की पुतलियाँ हिल नहीं सकती। Their ear are covered with feathers, इनके कान पंखों से ढके होते हैं। द आईज आर स्मॉल, उनकी आँखें छोटी होती हैं। दे कैन फ्लाई, वे उड़ सकते हैं। ये लगभग सभी टेट में जो पूछे जाते हैं ना, सब तरह के, यूपी टेट हो गया, सी टेट हो गया, अलग-अलग जो टेट होते हैं स्टेट वाइज, सब में लगभग इनमें से question आते हैं। तो सारे मैंने कलेक्ट कर लिए और आप लोगों को आज पूरा रिवाइज करा दूँगी। मोस्टली इसका जो है आंसर वो ए में आ रहा है। आई थिंक किसी को कोई डाउट नहीं है इसमें। वेरी गुड, राइट आंसर भी ए है, बिल्कुल सही आंसर सब कर रहे हैं, तो किसी को भी कोई भी डाउट नहीं है। पक्षियों की जो आँखें होती हैं उसकी पुतलियाँ हिल नहीं पाती, इसलिए आप देखते हैं कि वो अपने गर्दन को हिलाती रहती है, एक जगह स्थिर नहीं बैठती। सबसे पहली तो कंडीशन उनकी होती है कि वो एक जगह स्थिर होकर नहीं बैठती, वो बहुत चंचल होती हैं, इधर उधर हिलती रहती हैं, है ना। और उनकी जो बॉडी होती है वो बहुत हल्की होती है। जब फीचर्स पूछा जाता है उसमें ये भी पूछा जाता है कि जो बर्ड होती हैं उनकी बॉडी बहुत हल्की होती है, इसका क्या कारण है कि उनकी जो हड्डियाँ होती हैं वो हॉलो होती हैं, अंदर से खोखली होती हैं, और इस कारण से वो क्या होता है, आसानी से हल्के होने के कारण आसमान में उड़ सकती हैं। उसके बाद इनके पंख जो होते हैं वो थोड़े से कैसे होते हैं, वैक्सी होते हैं, मतलब उनमें पानी डा-, डाला जाएगा तो वो चिपकते नहीं हैं पानी, उनको आराम से वो झाड़ लेती हैं। तो इस तरह से आप देखते होंगे कभी कि पक्षी जो हैं वो नहाते हुए आपने देखा होगा, गड्ढों में कहीं पानी भरा होता है तो वो अपना, अ, सिर घुसा करके या खुद भी बैठ जाते हैं वो नहा करके, और फिर ज़ोर ज़ोर से झटके मारते हैं तो उनका सारा पानी जो है, अ, उनके फेदर में से आराम से निकल जाता है, क्योंकि उनके जो, अ, फेदर होते हैं वो कैसे होते हैं, वैक्सी होते हैं, मोम लगे हुए से होते हैं। ठीक है Zareen ji, very good evening. तो ये इनके कुछ खास फीचर्स हैं जो अलग-अलग प्रश्नों में अलग-अलग ढंग से पूछे जा सकते हैं। वो मैंने आपको बता दिया कि इसके साथ और भी आपके 3 से 4 question बन जाते हैं। हाँ माही जी आज जो हैं वो है नहीं क्लास में, क्या बात हो गई भाई? चलिए कोई बात नहीं, वो किसी कारण से ही नहीं आ पाई होंगी क्योंकि बिल्कुल रेगुलर स्टूडेंट हैं। कोई प्रॉब्लम होगी तो वीडियो भी हमारा अवेलेबल है। अगर जो लाइव क्लास नहीं अटेंड कर पाते हैं, जो हमारे साथ नए मेंबर्स हैं उनको बता दूँ, अगर आप लाइव क्लास किसी दिन अटेंड नहीं कर पाते हैं तो आप वीडियो ज़रूर देख सकते हैं। ठीक है, after live class, uh, it is converted in video. ठीक है, वो कन्वर्ट हो जाएगा, uh, वीडियो में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
A heron egret bird, है ना, एक भैंस की पीठ पर बैठने वाला एक बगुला होता है। It often seen sitting on the back of buffalo. This happens because, भैंस की पीठ पर अक्सर बगुला पक्षी बैठा दिखाई देता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि the parasite on the back of the buffalo eats the insect. भैंस की पीठ पर परजीवी कीट को वो खाता है। Eats kite found in the grasses, घास में पाए जाने वाले कीट को वो खाता है। Like to sing while sitting on the back of buffalo, भैंस की पीठ पर बैठकर गाना पसंद करता है। Take a little rest after flying, उड़ने के बाद थोड़ा आराम करता है। क्या कारण होता है कि वो भैंस की पीठ पर बैठता है? थर्ड के आंसर आने स्टार्ट भी हो गए। Very good, good going, nice, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये question मैंने बहुत बार देखा है question पेपर में, तो इसका जो आंसर है, राइट आंसर वो यही है कि वो भैंस की पीठ पर परजीवी कीट खाता है या सहजीवी, जो सहभोजी जो होता है उसके टाइप में ये आ जाता है कि साथ में ही वो क्या करते हैं, मतलब इससे फ़ायदा क्या होता है, वो भैंस की जो पीठ पर कई तरह के कीट होते हैं उसको भैंस तो हटा नहीं पाता है कि चलो भाई आज साबुन से नहा लिया तो सब साफ हो गया, ऐसा तो होता नहीं है, तो वो नहीं कर सकता क्लीन। तो ये बगुला क्या करता है, उसकी हेल्प भी कर देता है, उसके कीड़ों को खा भी लेता है, उस बगुले का पेट भी भर जाता है और भैंस की पीठ पर जो परजीवी कीट होते हैं वो भी हट जाते हैं। तो इस तरह से इस काम में क्या होता है, दोनों का ही फायदा हो जाता है। तो ये राइट आंसर है सभी का, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट question लेते हैं। Which one of the following bird moves its neck back and forth with a jerk? निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी अपनी गर्दन को झटके से आगे पीछे करता है? आउल, क्रो, बारबेट, मैना। उल्लू, कौवा, बारबेट या मैना। जिन्होंने भी क्लास को लाइक नहीं किया है प्लीज़ लाइक कर दें और अपने किसी फ्रेंड्स या फैमिली मेम्बर से अगर शेयर करना चाहें तो लिंक शेयर भी कर सकते हैं। नंबर कितने सही हैं कैसे समझें, मैं तो आंसर आपको बता रही हूँ, उस हिसाब से आप समझ जाएंगे। वाह, इसके लिए तो लग रहा है सब लोगों ने बहुत अच्छी पढ़ाई कर रखी है और इसके बारे में मैं पढ़ा भी चुकी हूँ अच्छे से आप लोगों को और लगभग सबके आंसर सही हैं। वेरी गुड, बहुत अच्छा, सबने ऑलमोस्ट सही आंसर किए, किसी का भी रॉन्ग आंसर नहीं है। मैना जो है वो झटके से अपनी गर्दन को क्या करती है, आगे पीछे करती है और आ, इसको याद रखिएगा कि झटके से करती है, ठीक है।
बिल्कुल ऐसा नहीं है कि वो आराम से पीछे ले जाती है और फिर आराम से सामने ले आती है, नहीं, एक झटके से वो करेगी। ये है मैना। ठीक है, बिल्कुल सही आंसर है, वेरी गुड, नाइस। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट question ले लेते हैं। Which bird has eyes in front of its head like human being? किस पक्षी के सिर के सामने इंसान की तरह आँखें होती हैं? आउल मतलब उल्लू, क्रो मतलब कौवा, बारबेट, मैना। मैना तो बहुत जगह पाई जाती है, छत्तीसगढ़ में भी मैना पाई जाती है, पहाड़ी मैना वहाँ की राजकीय पक्षी है, और भी अलग-अलग जगहों पे मैना बहुत कॉमनली पाई जाती है। एमपी छत्तीसगढ़ में तो बहुत है मैना। मोस्ट ऑफ द आंसर जो है इसमें ए आ रहे हैं। आई थिंक कंफ्यूजन मुझे लग रहा है किसी को भी नहीं है, है ना? बहुत इजी आप लोग के लिए है ये। ठीक है, सबका आंसर बिल्कुल सही आ रहा है, तो ये अच्छी बात है कि सबका आंसर सही आ रहा है। मतलब इसमें आप लोगों के हंड्रेड परसेंट मार्क तो फिक्स हैं, अगर इनमें से कोई question आते हैं, क्योंकि रिपीटेड question है, इनमें से question रिपीट भी हो रहे हैं काफ़ी सारे। ये आउल वाला भी रिपीट होता है, मैना वाला भी रिपीट होता है। हाँ, बिहार में भी है मैना, मैना ऑलमोस्ट बहुत जगह आपका मिल जाएगा, ठीक है ना। तो कॉमन जो बर्ड्स हैं उनमें जैसे क्रो हो गया, मैना हो गया, आपका स्पैरो हो गया, ये इजीली हर जगह पे मिल जाते हैं इस तरह के जो बर्ड्स होते हैं, ठीक है। तो क्लियर है यहाँ, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है। आगे बढ़ते हैं। और इसके जो आउल जो हो गया, इसकी आँखें सामने की तरफ होती हैं और इंसानों की तरह होती हैं, और इसकी जो पुतलियाँ होती हैं, ये आँखें जो होती हैं वो एक्चुअली बहुत बड़ी-बड़ी होती हैं, ठीक है। तो इनके साथ एक और चीज़ जुड़ी हुई है साथ में, वो मैं बता दूं, एक question और भी बन जाता है कि जो आउल होता है वो क्या है, निशाचर है, रात में घूमने वाला हुआ है ना, एक ऐसा पक्षी जो रात में शिकार करता है और अच्छे से देख पाता है, लेकिन दिन में उसे दिखाई नहीं देता। इसकी आँखों की पुतलियाँ काफ़ी बड़ी होती हैं और इस कारण से क्या होता है, इसमें इस तरह का लाइट का इफेक्ट होता है कि जैसे हम कभी-कभी आप देखिए कि बहुत आप अंधेरे रूम में कहीं हैं, ठीक है, फिर आप उजाले में जाइए तो आपको तो बिल्कुल क्लियर दिखेगा सब कुछ, कोई दिक्कत नहीं होती है अंधेरे से आप उजाले में। लेकिन कभी-कभी आप बहुत तेज धूप में आप रहिए और बिल्कुल आप घर के अंदर आइए जहाँ लाइट नहीं जल रही है, तो थोड़ी देर तक आपको कुछ भी दिखाई नहीं देगा, क्योंकि हमारी आँखों ने क्या कर लिया है, बहुत सारा जो लाइट है उसको एब्जॉर्ब करके रखा हुआ है। तो इसकी जो पुतलियाँ हैं ना, इतनी बड़ी होती हैं कि जिस तरह का फील हमको आता है धूप से किसी अंधेरे कमरे में घुसने के बाद कि हमें चौंधिया जाती है, बोलते हैं ना आँखें चौंधिया गई हमारी, मतलब हमें कुछ ठीक से दिखाई नहीं देता है। वही चीज़ इसके साथ होता है कि इसको दिन में जो है इसकी आँखें भी इस तरह से चौंधियाई रहती हैं, इसको दिखाई नहीं देता है क्योंकि इसकी आँखों की पुतलियाँ बड़ी होती हैं और इसलिए ये अंधेरे में इसको काफ़ी अच्छे से दिखाई देता है क्योंकि आँखों की इसकी बनावट कुछ इस तरह की होती है। आगे बढ़ते हैं, next question.
Which bird can rotate its head 360 degree? कौन सा पक्षी अपना सिर 360 डिग्री 360 डिग्री तक घुमा सकता है? सनबर्ड, क्रो मतलब कौवा, आउल मतलब उल्लू, मैना। हाँ, बिहार में बहुत तरह के बर्ड्स हैं, बहुत अलग अलग तरह के। मैं भी बिहार से, बेसिकली बिहार से ही हूँ, तो वहाँ जब हम जाते हैं तो बहुत ही सुंदर सुंदर बर्ड्स हमको देखने कई बार मिलते हैं। खासियत तो है वहाँ पे कई सारे अच्छे, वैसे तो अलग अलग जगहों पे अलग अलग तरह के बर्ड्स जो हैं वो दिखाई पड़ते हैं। बिहार में बहुत तरह के बर्ड्स हैं। इसमें भी आंसर फटाफट सबके आ रहे हैं। Thank you Zareen जी। कोई दिक्कत मैं आप लोगों को होने भी नहीं दूंगी। मेरा काम ही यही है कि आप लोगों की दिक्कत को मैं आसान कर दूं। ये सब्जेक्ट ऐसा है कि वैसे ही इंटरेस्टिंग है, और अगर मैं इसको बस ऐसे ही रटवाती रहूँगी आप लोग की रट लो तो मुश्किल हो जाती है। रटना आपको सिर्फ क्या है इसमें, जो ईयर्स हैं, सन जो आपको याद करने होते हैं वो आपको थोड़ा रटना होता है। बाकी कई सारी चीज़ें मैं आपको एक्सप्लेन ही इसलिए करती हूँ कि वो आपको रटने की ज़रूरत नहीं हो, आपको वो याद हो जाए। मैं आपसे यही कह रही हूँ कि एक साथ हम क्वांटिटी अगर बढ़ा लेते हैं किसी भी चीज़ की तो उसकी क्वालिटी ख़राब होनी निश्चित है। आप देखिए कभी-कभी घर में आप कभी-कभी बहुत ज़्यादा कोई चीज़ बनाते हैं, किसी भी चीज़ को बहुत ज़्यादा मात्रा में बनाते हैं तो कई बार वो चीज़ बिगड़ भी जाती है, लेकिन कम मात्रा में बनाते हैं तो वो चीज़ अच्छी बनती है। तो क्वांटिटी और क्वालिटी दोनों में बैलेंस करना ज़रूरी है। मैं चाहूँ तो क्वांटिटी बढ़ा दूँ पर क्वालिटी ख़राब हो जाएगी, कुछ समझाऊंगी नहीं, फटफट फटफट पढ़ाती जाऊँगी तो आपको कुछ समझ नहीं आएगा। और इसमें क्या होता है कि मैं जो आपको समझाती हूँ, अगर दो पॉइंट मैं आपको बताती हूँ तो दो पॉइंट आप भी उधर से मुझे बताते हैं, ये बहुत अच्छी चीज़ है। तो इस तरह से हमारा जो नॉलेज है उसका एक्सचेंज होना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यू ऑल आर टीचर्स, आप लोग आगे चल के बहुत अच्छा बेहतरीन काम करेंगे, मुझे पता है। तो आप लोगों को अगर मैं नॉलेज दे रही हूँ तो आप लोग भी ग्रुप में कुछ ना कुछ हमेशा नॉलेजेबल डालते रहते हैं, तो ये सबसे अच्छी बात है। चलिए, तो इसमें किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है और बहुत ईजी है आज हमारा आप लोगों के लिए, क्योंकि इसकी तैयारी आप लोगों ने बहुत अच्छी कर रखी है। तो ईजी इसीलिए है कि हमारी तैयारी अच्छी है। वेरी नाइस, आगे बढ़ते हैं। Which type of bird's beak is used to tear and eat meat? किस प्रकार के पक्षी की चोंच का प्रयोग मांस को फाड़ कर खाने के लिए किया जाता है? कोन शेप बीक, शंकु आकार के चोंच, स्ट्रेट बीक, सीधी चोंच, हुक्ड बीक, झुकी हुई चोंच, लॉन्ग बीक, लंबी चोंच। मीला जी का आंसर सबसे पहले आया है, वेरी गुड। सुजाता जी का भी आंसर आ गया है, रोहित जी का भी आ गया।
इसमें ज़्यादा लोगों के आंसर अभी तक आए नहीं हैं। C is the right answer और जिन्होंने भी सी किया है उन सब के आंसर तो सही हैं। तो मोस्ट ऑफ द आंसर जो हैं वो सी में आ रहे हैं। एक श्रीकांत जी का डी आ रहा है, लंबी चोंच, ओके, थोड़ा सा कंफ्यूजन है, मतलब C is the right answer, ठीक है, कोई बात नहीं, इसको हम आगे देखते हैं। देखिए शंकु आकार की चोंच मतलब नॉर्मली जो हम नुकीली सी चोंच देखते हैं वो मल्टीपर्पज़ होती है, सब तरह के पेड़ पौधों में जो कीड़े वीड़े होते हैं उनको खाने के लिए। सीधी चोंच होती है, थोड़ी चपटी चोंच भी रहती है। ये सब नॉर्मल चोंच जो आप देखते हैं चिड़ियों की वो होती है। और एक होती है काफ़ी लंबी नुकीली सी होती है और झुकी हुई होती है। तो इनके बारे में थोड़ा सा हम पिक्चर में आ, देख लेते हैं। देखिए सबसे पहली जो पिक्चर है, अगर आप लोग को पिक्चर क्लियर हो रही होगी, मैंने कोशिश तो की है कि इस ढंग से रखा जाए कि आपको पिक्चर क्लियर दिखाई दे, और फ़ोन को आप लोग आड़ा कर लीजिए तो आप लोगों को और भी क्लियर दिखेगा। जैसे पिक्चर आने लगते हैं तो आप फ़ोन आड़ा कर लीजिए तो आपको थोड़ा स्पेस ज़्यादा मिल जाएगा स्क्रीन पर, ठीक है। तो देखिए फर्स्ट जो है आपकी स्पैरो है, नॉर्मल सिंपल छोटी सी चोंच है, बिल्कुल कोन शेप की चोंच है ये, क्योंकि अनाज ज़्यादातर खाती है, छोटे-छोटे कीड़े मकोड़े खाती है और ज़्यादातर ये अनाज पे ही डिपेंड होती है। इसको घरेलू चिड़िया भी कहते हैं। देखिए एक question ये भी बनता है, घरेलू चिड़िया में कौन-कौन आते हैं, तो घरेलू चिड़िया में ये गौरैया आती है, स्पैरो, क्योंकि ये हमारे आसपास में अभी तो कम हो गई है संख्या। इतना मुझे याद है जब छोटे में आ, मेरी मदर चावल बिना करती थी या गेहूँ चुना करती थी, तो ये चिड़िया हम वहीं कुर्सियों पे बैठे रहते थे और बिल्कुल हमारे पैर के आसपास में ये बहुत सारे झुंड बना करके बिना डरे आराम से जो हम गेहूँ साफ़ करते थे उसमें से जो भी धान वगैरह जो भी निकल रहा है एक्स्ट्रा उसको वो बैठकर वहाँ चुगते रहते थे बिना किसी डर के। इतनी घरेलू ये चिड़िया होती हैं, ईजीली अपना अच्छा ईजीली अपना घोंसला जो है ये चिड़िया कहीं भी बना लेती है। ये भी एक question आता है। तो ये गौरैया है जो इजीली कहीं भी अपना घोंसला बना लेती है और घरेलू चिड़िया के नाम से भी ये जानी जाती है। उसके बाद आप देखेंगे कि थोड़ी अजीब सी मुड़ी हुई चोंच है, लेकिन ये इसमें एक नोक बना हुआ है बिल्कुल सेंटर पे जो है आप देख सकते हैं। ये गिद्ध की चोंच है। ये जो नुकीली है ये किसी भी मांस को फाड़कर खाने के लिए बहुत ही क्या होती है, इजी हो जाता है, क्योंकि ये वल्चर जो होते हैं ये ज़्यादातर मरे हुए जानवरों का जो है भोजन करते हैं, ठीक है ना, मृतपोषी जो कहा जाता है ये होते हैं। गिद्धों की जो संख्या है ये भी हमारे देश में बहुत कम होती जा रही है। ये इसका बहुत सारा कारण होता जा रहा है इसलिए क्योंकि कई ऐसी जो दवाइयाँ सिरिंज वगैरह फेंक देते थे, इसका रीज़न भी हमने पढ़ा था कि जो हॉस्पिटल से निकले हुए जो वेस्ट होते हैं उनको फेंक दिया जाता है और कई सारे ऐसे मांस वांस के टुकड़े जो पड़े रहते हैं, उनमें जब ये दवाइयों वगैरह के अंश होते हैं तो उनको ये खाते हैं तो ये कई सारे जो गिद्ध हैं वो मरने लगे। लेकिन नॉर्मली जब ये सड़े गले जानवरों को खाते हैं तो कई सारे ऐसे कीट होते हैं जो एटमॉस्फेयर में कई तरह की बीमारियाँ दूसरे जानवरों को दे सकते हैं, उसको ये साफ करने का काम करता था। तो अब इनकी संख्या कम होने के कारण जो आसपास में जो एनवायरनमेंट में जो चिड़िया वगैरह हैं, जानवर हैं, उनको कई तरह की बीमारी होने का खतरा बढ़ जाता है। तो इनकी जो चोंच है ये हुक्ड है, मुड़ी हुई है। और देखिए तोते की एक अलग तरह की होती है, गोल सी मुड़ी हुई, वो भी अलग तरह की, लेकिन वो हुक्ड नहीं है, ठीक है। वो जो चोंच होती है वो किसी भी चीज़ को कुतर कर खाने के लिए होती है, क्योंकि नीचे भी उसके जीभ में ऐसे जगह ऐसा रहता है। और ऊपर आप देख रहे हैं एक लंबी चोंच वाली छोटी सी चिड़िया है, दैट इज़ हमिंग बर्ड. तो ये फूलों का रस जो है वो भी पी लेती है, छोटे-छोटे कीट पतंगों को खाती है। तो ये हो गई आपकी हमिंग बर्ड। इसकी चोंच की एक अलग तरह की वैरायटी आप देख सकते हैं, पतली पिन नुमा है बिल्कुल, है ना, एक सुई नुमा। और सबसे नीचे आप देख रहे हैं वो आपको क्लियरली शो हो रहा होगा कि बड़ी चौड़ी सी इसकी चोंच है और नीचे थैली बनी हुई है, तो थैली नुमा चोंच हो गई है। तो इस तरह से प्रकृति ने सबके पास कुछ ना कुछ स्पेशल चीज़ें दी हैं। तो ये चोंच जो है चिड़ियों का एक अलग-अलग तरह का चोंच जो है उनको अलग-अलग तरह की चीज़ें खानी पड़ती है, शिकार करना होता है। उस हिसाब से उनके रहने के स्थान और उनकी खाने की जो उपलब्धता है उसके हिसाब से इनका चोंच का जो है वो डिज़ाइन जो है वो निर्धारित होता है, ठीक है। तो इस तरह से हम देखते हैं जो बीच वाला आपका है हुक्ड चोंच, ये हो गई, ठीक है, मुड़ी हुई या झुकी हुई चोंच जिसको कहा जाता है हुक्ड बीक। तो अभी आप लोगों को सबको क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट question पे। State bird of Rajasthan, Rajasthan का राजकीय पक्षी कौन सा है? ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, पीकॉक मतलब मोर, क्रेन मतलब सारस, वल्चर मतलब गिद्ध। एट का आंसर आना शुरू हो गया, वेरी गुड, सब आंसर कर रहे हैं, अच्छी बात है। Most of the answer is A. Pinky ji का डी आया है, कोई बात नहीं, A is the right answer और ऑलमोस्ट सभी ने सही आंसर किया है, ये अच्छी बात है, वेरी नाइस। तो ए जो है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जो है ये राजस्थान का राजकीय पक्षी है। तो ऐसे अलग-अलग राज्यों के भी अलग-अलग राजकीय पक्षी होते हैं, इनको भी आप याद करिए।
एक जैसे जम्मू एंड कश्मीर का आप कर लीजिए, वहाँ के सारे कर लीजिए, जानवर हो गए आपके, पक्षी हो गए, वहाँ का फूल हो गया, इस तरह से उसको भी एक बार मैं करवाती हूँ। वो वाली चीज़ें भी आपकी ज़रूरी है, बट हर राज्य का पूछता नहीं है। राजस्थान से बहुत पूछता है आपका, जम्मू एंड कश्मीर से पूछता है, और जो आपके वो नॉर्थ ईस्टर्न साइड के जो है ना कुछ प्रदेश, उनमें से कुछ क्वेश्चंस बनते हैं। तो ये तीन चार हैं जिन राज्यों से ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जो है ये भी एक ऐसी प्रजाति है जो अभी खतरे में है, मतलब इनकी संख्या भी कैसी हो गई है अब धीरे धीरे कम हो गई है काफ़ी, और ये कुछ इस तरह की दिखाई पड़ती है। ये मैंने ऐड किया है, पिक्चर के थ्रू हमें बहुत सारी चीज़ें याद रहती हैं, इसलिए मैंने इनको ऐड किया हुआ है। There are less than 150 great Indian bustard left in the wild, मतलब जंगलों में है जो इनकी कंडीशन है बहुत ही ख़राब, पुअर कंडीशन कह सकते हैं, क्योंकि ये जो इनका भी शिकार हो जाता है, अच्छे अच्छे जो पक्षी होते हैं इनका शिकार कर दिया जाता है लोगों द्वारा। कुछ लोग इनको खा जाते हैं, कुछ लोग इनको बेच देते हैं पकड़ पकड़ के। तो इस तरह की चीज़ें होती हैं जिससे कि क्या हो रहा है, इनकी जो आ, संख्या है वो दिनों दिन कम होती जा रही है। तो लगभग इनकी एक अंदाजन ये मोटा मोटी जो एक आइडिया लगाया जाता है वो ये है कि ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की जो संख्या है जंगलों में वो लगभग वन फिफ्टी से भी कम है, डेढ़ सौ से भी कम है, जो एक खतरे की निशानी है। और हो सकता है कि आने वाले कुछ सालों में अगर इनके ऊपर ध्यान नहीं दिया गया तो ये जो बर्ड है ये लुप्त भी हो सकती है। जैसे मैंने आप लोग को बताया था कल कि जो आपका जायंट पांडा है, जो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का सिंबल है हमारा, वो पांडा जो है वो भी लुप्त हो चुका है। कितना सुंदर लगता है वो पांडा जो है, अभी आप लोग देखते होंगे मार्केट में बच्चों के लिए सॉफ्ट टॉय के रूप में उपलब्ध तो होता है, लेकिन कभी सोचिए कि एक टाइम था जब वो रियल में था, बट अब आपको देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि वो अब क्या हो चुका है, लुप्त हो गया। ऐसी कई प्रजातियाँ जो है हमारे देश और विदेशों से, मतलब विश्व से ही बहुत सी ऐसी प्रजातियाँ जानवरों की है वो लुप्त होती जा रही हैं। गिद्ध का भी वही कंडीशन है, और गिद्ध हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, बट उनकी विलुप्ति भी हो रही है, पर उनका संरक्षण जो है बिहार में एक जगह उसकी गिद्ध परियोजना मैंने आपको बताया था उसमें चल रही है। आगे बढ़ते हैं। Which bird makes a nest that hangs from the branch of a small tree और अ बुश? कौन सा पक्षी छोटा सा पेड़ या डाली की शाखा से लटका हुआ घोंसला बनाता है? छोटा पेड़ इसमें कहा गया है, ध्यान दीजिएगा। रॉबिन, सनबर्ड, तोता या गिद्ध?
और आंसर आने शुरू हो गए हैं, फटाफट आंसर करिए क्योंकि बहुत हार्ड नहीं है आज के क्वेश्चंस, इजी हैं। और नाइन्थ का आंसर ऑलमोस्ट सबका बी आ रहा है and B is the right answer, है ना। तो ये जो पक्षी है ये छोटे पेड़ों पर घोंसला बनाता है, ज़्यादा ऊंचे पेड़ों पर नहीं बनाता है और लटकता हुआ बनाता है, झाड़ियों वगैरह पे भी बनाता है, ठीक है। ये है सनबर्ड और देख लेते हैं कि इसका घोंसला किस तरह का होता है। अच्छा, एक और question इसमें से बनता है जो मैं साथ में ही आपको बता देती हूँ कि सनबर्ड जो होता है वो कपड़े, कागज, धागे, रुई, पत्तियों, सब चीज़ को जोड़ देता है और फिर क्या करता है, अपना घोंसला तैयार करता है। तो देखिए इसका घोंसला लटकता हुआ होता है लेकिन बहुत क्लीन इसमें जो घोंसला है वो आपको दिखाई नहीं देगा। देखिए किस किस तरह से इसमें पत्ते लटक रहे हैं, बहुत फाइन काम आपको नहीं दिखेगा इसमें। समझ रहे हैं ना मैं क्या बोलना चाह रही हूँ कि और पक्षियों का आप घोंसला देखेंगे तो कई जैसे घास से ही वो पूरा बनाते हैं, कई जो है वो छोटी-छोटी लकड़ियों का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन ये जो होता है आपका, अ, सनबर्ड, ये कैसा करता है, जो भी इसको मिल जाता है सॉफ्ट चीज़, कोई भी सॉफ्ट चीज़ होनी चाहिए, तो वो इन चीज़ों को लेकर के अपना घोंसला तैयार करता है। और देखिए इसकी चोंच जो है ये काफ़ी लंबी सी दिखाई देगी, नुकीली सी, ठीक है। तो ये इसकी पहचान होती है, येलो कलर का होता है और सनबर्ड कहलाता है। सिर जो है इसका ब्लैकिश रहता है और ये काफ़ी, इनका घोंसला भी है अट्रैक्टिव होता है, बट बहुत फाइन नहीं दिखता है। तो ये आप पहचान कर सकते हैं। देखिए बया का और सनबर्ड का घोंसला जो है थोड़ा लोगों के लिए डिफिकल्ट होता है, लेकिन बया का घोंसला जो होता है वो बहुत ही क्लीन होता है, साफ सुथरा होता है, लेकिन इसमें वो सिर्फ घास से बना हुआ होता है। लेकिन किसका, सनबर्ड का सूर्य पक्षी नाम है इसका, सनबर्ड का जो हिंदी में नाम है वो है सूर्य पक्षी, ठीक है। हाँ, सनबर्ड सूर्य पक्षी। तो सूर्य पक्षी जो होता है ये इसीलिए सूर्य को ही दिखाता है, येलो कलर भी इसकी बॉडी में होता है। और इसका जो घोंसला होता है ये थोड़ा सा, अब आपको समझ में आ गया हो कि बहुत क्लीन नहीं दिखेगा आपको, ठीक है। और अच्छा, छोटी-छोटी झाड़ियों में ये भी घर के पास बना लेता है। अगर आपके पास आ, घरों में कभी-कभी सजाने के लिए हम लोग जैसे क्रिसमस वगैरह पे तार वार लपेटते हैं ना, सुंदर सुंदर लाइटिंग करते हैं, अगर आपने कुछ डेकोरेट करके अपने घर पे रखा है आसपास में और वहाँ सनबर्ड है, तो वो आपके घर के आसपास में भी, उन ट्विक्स में भी, जो डालियाँ रहती हैं उनमें भी अपना घोंसला बनाते हैं। बड़ा सुंदर घोंसला इनका दिखता है, लेकिन बस ये होता है कि थोड़ा सा ये सारी चीज़ें इसमें लटकती हुई दिखाई देती हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट question ले लेते हैं।
कठफोड़वा दूसरी होती है बबलू जी, ये है आपकी सनबर्ड और इसको बोलते हैं सूर्य पक्षी, उसके बारे में भी हम आगे पढ़ेंगे। चलिए अब है कैक्टस के पौधों के कांटों या मेहंदी की बाड़ के बीच में कौन अपना घोंसला बनाता है। Which bird make its nest among the thorn of cactus plant और मेहंदी हेज? पीकॉक मतलब मोर, डव, वीवर बर्ड बुनकर पक्षी या क्रो कौआ। डव को फाख्ता भी कहते हैं, ठीक है, हिंदी में आप फाख्ता लिख के रखिएगा। हाँ, इसमें आंसर आना शुरू हो गया। बबलू जी का आंसर सबसे पहले आया, वेरी गुड। और लोग भी आंसर जल्दी जल्दी करिए। हम्म, इसमें जो है आपका बी आंसर आ रहा है, डव बिल्कुल सही आंसर है। देखिए एक फर्स्ट जो मैंने question आप लोगों को पूछा था पत्थरों के बीच में घोंसला, है ना, तो आप इसमें थोड़ा कंफ्यूज उस टाइम हो गए थे, कई लोगों ने डव किया था, वो इसीलिए हुआ था क्योंकि पत्थरों के बीच जो है वो इंडियन रॉबिन जो है वो अपना घोंसला बनाती है जिसको कलचिड़ी कहा जाता है, और कैक्टस या कांटों के बीच, मेहंदी की बाड़, उनके बीच जहाँ पे मतलब बहुत सॉफ्टनेस आपको दिखाई नहीं देगी, वहाँ पे आ, आप देखेंगे कि जो है डव है वो अपना घोंसला बनाता है, ठीक है। किस तरह से बनाता है वो भी देखिए। देखिए इस तरह का रहेगा इसका घोंसला। ये देखिए नुकीली नुकीली ट्विक्स निकली हुई है और इसके अंदर इसने अपना घोंसला, काफ़ी हद तक ये कबूतर की तरह दिखाई देता है बट साइज में छोटा होता है। इस तरह से आप इसकी पहचान कर सकते हैं, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं और हिंदी में नाम भी लिख लीजिएगा। हाँ, इसीलिए मैंने क्लियर किया पिक्चर, इसीलिए मैं आपको दिखा रही हूँ ताकि आपको कंफ्यूजन किसी भी तरह से ना हो, ठीक है। तो ये डव जो है ये आपका जो है कहाँ बनाएगी, कंटीली झाड़ियों वगैरह में बनाएगी, और स्टोन में जो है वो आपकी कलचिड़ी इंडियन रॉबिन बनाएगी। तो इसमें कंफ्यूज मत होइएगा, इसको लिख के रख लीजिए कहीं, इसलिए मैंने पिक्चर भी शो किया है ताकि आप लोग देखें। मुझे हर तरह के स्टूडेंट्स जो हैं उनको लेकर के चलना है और सभी को प्रॉपर टाइम देना है। बहुत ज़्यादा फास्ट भी मैं नहीं हो सकती हूँ, इसीलिए तो मुझे सबको देखना है और सबको साथ लेकर के चलना है। Name the longest and biggest bird of India. Bharat की सबसे लंबी चिड़िया कौन सी होती है? पैरट, शुतुरमुर्ग मतलब ऑस्ट्रिच, डक मतलब बतख, फ्लेमिंगो मतलब मराल कहा जाता है। फ्लेमिंगो आप लोग जानते ही हैं, पतली दुबली सी रहती है। पैरोट, ऑस्ट्रिच, डक और फ्लेमिंगो, बहुत इजी है।
इसमें तो आई थिंक किसी को प्रॉब्लम नहीं आना चाहिए, बहुत इजी आंसर है। शुतुरमुर्ग जो है सबसे बड़ा होता है, इनमें से आपको छांटने में भी दिक्कत नहीं होगी, है ना। और इसका आ, किस पक्षी का अंडा सबसे बड़ा होता है, ये एक और question बन जाता है इसी में, तो वो शुतुरमुर्ग ही है जिसका अंडा सबसे बड़ा होता है। कौन सी चिड़िया उड़ नहीं सकती है, तो वो शुतुरमुर्ग है जिसके पंख होते हुए भी वो उड़ नहीं सकती है। तो देखिए एक ही question में आपके तीन question निकल आते हैं, ठीक है, क्लियर है, किसी को कोई प्रॉब्लम आई थिंक नहीं होगी। बढ़ते हैं आगे। Who builds the nest on the tallest tree, सबसे ऊंचे पेड़ पर घोंसला कौन बनाता है। यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा, ऊंचे पेड़ पूछा है, ठीक है। दो question एक जैसे आपको मिलेंगे, एक तो ये है और एक और मैं बताऊंगी। ऊंचे पेड़ पर कौवा, चील, मोर या गौरैया। Who build the nest on the tallest tree, ऊंचे पेड़ पे कौन घोंसला बनाता है। ट्वेल्थ का आंसर करेंगे। तो इसका जो राइट आंसर है वो ए नहीं बल्कि बी है, चील। चील सबसे ऊंचे पेड़ पर घोंसला बनाता है। मतलब अगर एक जंगल है, बहुत सारे पेड़ हैं, तो उनमें जो सबसे ऊंचा पेड़ होगा उसमें ही चील अपना घोंसला बनाएगा। ज़्यादातर वो ज़मीन से काफ़ी डिस्टेंस में ही रहता है, ऊपर ही आप देखेंगे कि बहुत हाई उसमें उड़ता है। तो चील जो होता है वो ऊंचे पेड़ पर घोंसला बनाता है। इस चीज़ को आप मेन पकड़ के चलिए, ऊंचा पेड़ आपको ध्यान देना है, ठीक है। तो इसका आंसर आप सब करेक्ट करेंगे और इसका राइट आंसर चील है, सबसे ऊंचे पेड़। इस चीज़ को आप ध्यान दीजिए, ठीक है। हाँ, सोनी जी का सही हो गया, लग रहा है कि तुक्का लगाया था इसलिए हंसी आ रही है सोनी जी को कि चलो भाई आज तो मेरा तुक्का सही लग गया ऐसा। <laughs> चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट question देखते हैं। कौन सा पक्षी सबसे ऊंची डाल पर अपना घोंसला बनाता है? वो था ऊंचे पेड़ पर, और अब आ गई बात ऊंची डाली पर। कौन सा पक्षी सबसे ऊंची डाल पर अपना घोंसला बनाता है? कौवा, चील, मोर या गौरैया। ये दो question है जिनमें कंफ्यूजन होता है, इसलिए मैंने बैक टू बैक रखा है इसको।
अच्छा सोनी जी कह रही हैं पढ़े थे, नाइस, पढ़ा था तो बहुत अच्छी बात है आपने, वेरी गुड। हाँ, इसका आंसर जो है वो अब कुछ लोगों का ए और इसमें भी कंफ्यूजन आ रहा है, तो इसका आंसर जो है वो आप लोग अब सोच समझ करके दीजिए कि बैक टू बैक रखने का क्या कारण है। ठीक है, तो इसमें आप थोड़ा फर्क करिएगा कि सबसे ऊंची डाल पर अपना घोंसला जो है वो कौवा बनाएगा। मान लीजिए कि एक बहुत बड़ा पेड़ है, ठीक है, उसमें बहुत सारी डालियां हैं, बहुत सारी चिड़िया अपना घोंसला बना सकते हैं, तो जो सबसे ऊंचाई पर होगा उस पेड़ पर घोंसला वो होगा कौवा का। ठीक है, और जो चील होती है वो ऐसे पेड़ पर बनाएगी जो सबसे ऊंचा पेड़ होगा। तो ये अंतर होता है दोनों में, और थोड़ा सा अलग थलग बनाएगी चील, सबके साथ नहीं बनाएगी क्योंकि उसको शिकार करना है। तो वो शिकारी पक्षी है, तो वो जहाँ पे भीड़ ज़्यादा होगी ना वहाँ पे वो नहीं रहेगी, वो दूसरे जगह रहेगी, वहाँ से यहाँ आके शिकार करेगी। और ऊपर वो इसलिए रहती है कि वो ऊपर से नज़र रख पाए बाकी जगह, ये कारण होता है क्योंकि वो एक शिकारी चिड़िया है। तो इसलिए जो क्रो है वो अगर कोई पेड़ है तो उसमें सबसे ऊंची डाल पर बनाएगा, और जो चील है वो किसी ऊंचे पेड़ पर और थोड़ा अलग थलग अपना घोंसला बनाएगा। ठीक है, अगर हम किसी ऊंचे जगह पे रहेंगे ना तो हमको नीचे सब कुछ दिखाई देगा, तो ये बहुत दूर तक भी देख सकते हैं चिड़िया, जो चील होते हैं, चील गिद्ध बाज वगैरह। तो ये लोग ऐसे जगह बनाते हैं जहाँ से ये सब पर नज़र रख सकें, क्योंकि इनको शिकार करने में क्या होगी, आसानी होगी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट question लेते हैं। चलिए, Which bird builds the most beautiful nest? कौन सा पक्षी सबसे खूबसूरत घोंसला बनाता है? सनबर्ड सूर्य पक्षी, वीवर बर्ड बुनकर पक्षी, टेलर बर्ड दर्जी पक्षी, या हमिंग बर्ड, ये आपको बताना है। हम्म, थर्टीन का, फोर्टीन का आंसर करेंगे प्लीज। सबसे खूबसूरत घोंसला जो होता है वो किसका होता है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है वीवर बर्ड, जिसका घोंसला सबसे सुंदर होता है। मैंने आप लोग को अभी थोड़ी देर पहले ही बताया था कि सन बर्ड और वीवर बर्ड में थोड़ा सा आप लोगों को समझने में दिक्कत होगी। सन बर्ड का जो है वो क्या करती है, कपड़े, रुई, तार, ये सारी चीज़ें मिला करके बनाती है, तो बहुत सुंदर नहीं दिखता है उसका घोंसला, लटकता हुआ ही रहता है। लेकिन जो बुनकर पक्षी होती है उसका जो वीवर बर्ड है उसका जो घोंसला होता है वो बहुत सुंदर और बहुत फाइन होता है, दिखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर होता है। देखिए कुछ इस तरह का होता है, और ये इतना सुंदर होता है दिखने में कि जो इसमें क्या होता है, जो आ, मादा होती है, जो लेडी होती है बर्ड, वो अपना घोंसला नहीं बनाती। अच्छा, एक question इसमें से और बनता है आपका, वो भी बता दिया जाएगा आपको कि इसमें जो आ, नर पक्षी होता है वो घोंसला बनाता है और आधा घोंसला या आधे से थोड़ा ज़्यादा जब घोंसला बन जाता है तो वो जो मादा चिड़िया होती है उनको वो घोंसला क्या करता है, दिखाने की कोशिश करता है कि आओ मैंने घोंसला तैयार किया है और आकर के इसमें रहो, जिससे कि क्या होती है, वो घोंसला देख करके जो है वो चिड़िया आती है उनके पास, वहाँ पे फिर वो अंडे देती हैं। तो इस तरह से जो है ये घोंसला जो है ये मेल जो बर्ड होता है वो तैयार करता है और फीमेल उसमें जब अंडे देती है तो वो बेसिकली देखिएगा एक थैले की तरह आपको दिखेगा जिसमें एक तरफ झुका हुआ पोर्शन है और एक तरफ से घुसने का रास्ता है। तो ये क्या होता है, अंडे के लिए वो जगह होती है। तो बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही सुंदर घोंसला होता है। ये ऊंचे पेड़ों पर बनाती है, लेकिन सन बर्ड जो होती है वो थोड़े छोटी-छोटी झाड़ियों में बनाती है। और आपने, मैंने पहले पिक्चर सन बर्ड का भी दिखाया है और ये जो है आप लोग देख सकते हैं कि ये आ, आपका वीवर बर्ड का है, सबसे सुंदर घोंसला है, ठीक है। अच्छा, कोई बात नहीं, जिसका गलत भी हो रहा है तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मैंने इसीलिए पिक्चर भी शो किया है कि आप लोग ये कंफ्यूजन आप लोगों को ना हो। और अच्छा, दर्जन जो चिड़िया है, कई लोगों ने टेलर बर्ड भी किया होगा, तो टेलर बर्ड जो है, टेलर बर्ड जो है पत्तों को जोड़ देती है और सिलाई कर देती है, धा, उससे धागे तो मिलेंगे नहीं उसको, तो वो घास से अपनी चोंच से छेद कर करके और फिर उसको सिलाई करके आ, फिर बनाती है पत्तों का घोंसला। तो पत्तों को जोड़ जोड़ करके सिलाई करके घोंसला कौन बनाती है, तो वो दर्जन चिड़िया, जिसको टेलर बर्ड बोलते हैं। और आपका वीवर बर्ड को जो है दो तीन नामों से जाना जाता है। एक तो बया नाम से जाना जाता है, दूसरा आपकी बुनकर पक्षी या जुलाहा पक्षी या जुलाही पक्षी, ये कहा जाता है। ये तीन चार इसके नाम होते हैं, ये आप कहीं नोट डाउन करके रखते जाइए, ठीक है। वीवर बर्ड के बया, बुनकर, जुलाही चिड़िया, ठीक है, ये नाम होते हैं। और टेलर बर्ड को दर्जी चिड़िया या दर्जिन चिड़िया कहा जाता है। तो इस तरह से आई थिंक आप लोग सभी को क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट question लेते हैं। ऐसा कौन सा पक्षी है जो कभी घोंसला नहीं बनाता? ठीक है, तो वो है क्रो, चील, कोयल, कुक्कू, स्पैरो, गौरैया। दोनों तरफ ही हिंदी में ही question छप गए हैं मेरे। ओहो, क्रो मतलब कौआ, काइट मतलब चील, कुक्कू मतलब कोयल, स्पैरो मतलब गौरैया।
Thank you Soni ji, आपको मेरी मेहनत समझ में आ रही है कि मैंने फ़ोटोज़ क्यों ऐड किए हैं। मैं कोशिश करती हूँ कि हमेशा फ़ोटोज़ जो हैं उसको ऐड करके रखना चाहिए, क्योंकि उससे क्लियरिटी हो जाती है कोई भी चीज़ को समझने में। तो सभी का आंसर जो है वो कोयल आ रहा है। हमने छोटे में बचपने में कहानी भी सुनी है कि कोयल जो है वो क्या करती है, कौवे के घोंसले में अपना अंडा रख देती है और काले ही रहते हैं बच्चे, तो जो कौवा होता है वो धोखा खा जाता है। काफ़ी समय तक उसको क्या करता है, पालता पोसता है, बड़ा करता है और फिर कुछ समय के बाद जब उसमें से बच्चे जो बड़े हो जाते हैं तो फिर वो अपनी जगह पे उड़ जाते हैं। इस तरह से जो कोयल होती है वो अपना घोंसला नहीं बनाती है और कौवे के घोंसले पर अपना अंडा दे देती है, है ना। तो ये हमने सुना हुआ है और ये रियल बात है कि कोयल अपना घोंसला नहीं बनाती है। बिल्कुल सही आंसर है सभी का। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट question लेते हैं। Who builds its, its nest on deserted tree in hollows in crevices of rocks? जो अपना घोंसला निर्जन वृक्षों पर और खोखलों में और चट्टानों की दरारों में बनाता है। काइट मतलब चील, वल्चर मतलब गिद्ध, पीकॉक मतलब मोर, क्रो मतलब कौवा। सिक्सटीन का आंसर करिए प्लीज। ज्योति जी का आंसर आ रहा है, रोहित जी का भी आ रहा है। जिनको पता नहीं कोई बात नहीं है, आज पता चल जाएगा, उसमें टेंशन की कोई भी बात नहीं है। इसको नोट डाउन आप करते जाइए साथ साथ। और मोस्टली जो आंसर हैं वो बी आ रहे हैं और इसका राइट आंसर जो है वो बी होगा। यहाँ गलती से ए आ गया है but A is not right answer. मैं आपको बताऊं इसका राइट आंसर बी होगा। गलती से यहाँ ए दिखा रहा है बट राइट आंसर जो है इसका बी है, गिद्ध है। ये ए जो है ये गलती से दिखा रहा है, ठीक है। B is the right answer, इसको ध्यान मत दीजिए, शायद गलती से ए आ गया होगा इसमें, बट यहाँ इसका राइट आंसर जो है वो है बी, ठीक है। और ये इस तरह से घोंसला बनाता है, ये हम देख लेते हैं। निर्जन में एक ऐसे पेड़ पे घोंसला बनाएगा जो बहुत ही अलग थलग सा होगा, जिसके पत्ते झड़े हुए होंगे, ज़्यादा पत्ते नहीं रहते हैं। तो बी जो है इसमें का राइट आंसर था, गलती से ए छप गया होगा, but B is the right answer. ठीक है, सब क्लियर कर लेंगे, गलती मत करिएगा। तो जो गिद्ध है वही अपना घोंसला जो है वो पत्थरों पर, चट्टानों पर, दरारों में, चट्टानों की, देखिए किस तरह से ये घोंसला अपना तैयार करता है। ये पिक्चर के थ्रू मैंने आप लोगों सभी को दिखा दिया है। तो सबको बहुत हंसी आ गई कि ए आ गया था, सबने बी आंसर किया था, बट आप लोग बिल्कुल सही हैं। हाँ, गलती मुझसे हो गई यहाँ कुछ लिखने में, जिसके कारण वो ए शो कर रहा था, but B is the right answer. ठीक है, सो क्लियर कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ें, कोई किसी को प्रॉब्लम नहीं है, सबने बी आंसर किया, सबका बी आंसर राइट है। Right answer is vulture. Next question लेते हैं, which bird make smallest nest? कौन सा पक्षी सबसे छोटा घोंसला बनाता है? सनबर्ड मतलब सूर्य पक्षी, वीवर बर्ड मतलब बुनकर पक्षी, टेलर बर्ड दर्जी पक्षी या दर्जिन चिड़िया, हमिंग बर्ड। सेवनटीन का आंसर सब करिएगा। इसका राइट आंसर जो है वो है डी, हमिंग बर्ड। ठीक है, डी सी में थोड़ा कंफ्यूजन था, कुछ लोगों ने सी कुछ लोगों ने डी दिया था, तो इसका राइट आंसर आप ध्यान दीजिएगा, इस बार कोई गलती नहीं हो रही है, राइट आंसर डी है। तो जिन्होंने भी डी दिया है वो बिल्कुल सही है, क्योंकि हमिंग बर्ड जो है सबसे छोटी चिड़िया, एक question और बन जाएगा इससे कि सबसे छोटी चिड़िया जो है वो भी हमिंग बर्ड ही होती है, और सबसे छोटी चिड़िया वो होती है तो भाई उसका घोंसला भी सबसे छोटा ही होगा। तो देखिए इस तरह का उनका साइज होता है बर्ड्स का, और इसका जो नेस्ट है वो इस तरह का होता है, कप नुमा होता है, कप की तरह होता है। ठीक है, इसके बारे में थोड़ा सा मैं आप लोगों को बताना चाह रही थी, इसलिए मैंने इसको ऐड किया है। गुंजन पक्षी सबसे छोटे पक्षियों का एक कुल है, सबसे छोटा साइज होता है इनका। इसको हिंदी में हमिंग बर्ड को क्या कहते हैं, गुंजन पक्षी भी कहते हैं। ठीक है, हमिंग करना मतलब हम्म हम्म हम करते हैं ना, जैसे कोई स्टोरी सुनाता है तो हम करते हैं हम्म हम्म, हमने सुन लिया, तो वो जो हम्म हम्म करना है उसी को हमिंग करना कहते हैं। तो ये गुंजन पक्षी के नाम से हिंदी में जाना जाता है, जिसे ट्रोकिलिडी कहते हैं, ये भी कहा जाता है, ये भी नाम है इसका। ये गुंजन या भिनभिनाने की आवाज़ निकालते हैं, तो इनकी आवाज़ जो होती है कुछ इस तरह की होती है कि कोई भिनभिना रहा है, इस तरह का लगता है, इसलिए इन्हें गुंजन पक्षी कहा जाता है। इस वंश की अधिकांश पक्षियों की माप जो होती है वो 7.5 सेंटीमीटर से लेकर के थर्टीन सेंटीमीटर, फिफ्टीन सेंटीमीटर का आपका स्केल होता है छोटा वाला, जो नॉर्मली हम यूज़ करते हैं, छोटा वाला जो पेंसिल बॉक्स में आ जाता है, उससे भी छोटा ये साइज़ में होता है। तो इसमें से सबसे छोटे पक्षी की माप जो है लगभग फाइव सेंटीमीटर और भार जो होता है कितना कम होता है देखिए 2.5 ग्राम से भी कम होता है, ठीक है, मतलब 250 ग्राम से भी ये कम होता है। क्लियर है सभी को? तो ये एक इन्फॉर्मेशन थी जो आप लोगों को देनी थी मुझे। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। Which bird can not fly, ये कबूत जो पक्षियों का इसमें समूह दिया हुआ है, इसमें से आपको छांटना है कि कौन से पक्षी उड़ नहीं सकते हैं। कबूतर, कीवी, गौरैया, कीवी, शुतुरमुर्ग, पेंगुइन, सनबर्ड, कीवी, हमिंगबर्ड, तोता, मैना और कुक्कू। इसमें तीन तीन ऑप्शंस हैं, मतलब ये तीनों ही चिड़िया उड़ नहीं सकती। किसी एक ऑप्शन में ऐसा होगा जिसमें तीनों ही चिड़िया उड़ नहीं सकती हैं। पक्षी हैं, पंख भी होते हैं, बट उड़ नहीं सकती। 18 का आंसर आ रहा है बी। वेरी गुड, तो लगभग सबका आंसर जो है वो सही ही आ रहा है, बिल्कुल सही आंसर है। D is the right answer, very good all of you. तो कीवी, शुतुरमुर्ग और पेंगुइन, ये तीनों ही बर्ड्स हैं, पंख भी होते हैं, पर ये उड़ नहीं सकती। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which bird is make her nest in tree trunk of tree, पेड़ के तने में कौन सी चिड़िया अपना घोंसला बनाती है? इसमें भी दो दो चिड़ियों का नाम है, पैरट, स्पैरो, तोता और गौरैया, आउल बैट, उल्लू और बल्ला नहीं होगा, चमगादड़ होगा, सॉरी वो चमगादड़ मानिए उसको हिंदी में। वुड पैकर, कॉपर स्मिथ मतलब कटफोड़वा और छोटा बसंता या कटखोरा, और क्रो और मैना, कौवा और मैना। 19 का सी आंसर आ रहा है सभी का, और बहुत फास्ट आंसर आ रहा है, मतलब बिल्कुल क्लियर है माइंड में, कोई प्रॉब्लम नहीं है। वुडपैकर, कठफोड़वा और कॉपर स्मिथ, छोटा बसंता या बसंत गौरी भी इसको कहते हैं। तो इसका नाम नोट कर लीजिए भाई, हिंदी में दो तीन नामों से ये जाना जाता है। कॉपर स्मिथ जो है, छोटा बसंता, कटखोरा या बसंत गौरी।
हाँ, बल्ला छप गया है इसलिए हंसी आ रही है सबको। अच्छा, तो ये है चमगादड़, ठीक है। वो क्या होता है कि कभी-कभी ट्रांसलेट हम करते हैं ना, तो उसमें ट्रांसलेशन में वर्ड गलत ले लेता है, तो ये हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लास्ट question ले लेते हैं। आ, ये देख लीजिए आप, इस तरह से होते हैं ये दिखने में, इनमें आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। जो आपका कॉपर स्मिथ है वो फर्स्ट पिक्चर के ऊपर नीचे जो है आपको दिख रहे हैं वो, और बाद वाली जो पिक्चर है जिसमें रेड आपका लगा हुआ है सिर पर कलगी जैसा, वो आपका है वुड पैकर, मतलब कटफोड़वा, ठीक है। तो ये आप चिड़िया को जो है डिफ्रेंशिएट भी पिक्चर के थ्रू कर सकते हैं। तो इस तरह से ये दोनों ही जो है ये पेड़ के जो होल होते हैं उसमें अपने घोंसले बनाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। Next question, some bird can see up to four times as far as us. कुछ पक्षी अपनी दूरी से चार गुना तक देख सकते हैं। पैरट, स्पैरो, पीजन, तोता, गौरैया और कबूतर। आउल, पैरट और पीकॉक, उल्लू, तोता और मोर। आउल, ईगल और कॉक, उल्लू, चील और मुर्गा। ईगल, हॉक और वल्चर, चील, बाज और गिद्ध। यस, डी आंसर आने शुरू हो गए हैं, किसी को कोई दिक्कत नहीं है। बोलते हैं ना कि इसकी नज़र जो है वो चील जैसी है, बाज जैसी है या गिद्ध जैसी है, मतलब, और हमसे भी कहीं ज़्यादा तेज जो है इनकी नज़रें होती हैं, बहुत दूर से ये शिकार को आसानी से देख लेते हैं, ठीक है। तो आज की क्लास जो है हमारी यहीं तक थी, और अगर आपको क्लास अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, मुझे मोटिवेट करने का मौका आप लोग भी मत छोड़िए। और आप लोगों के लिए चार लाइन मैं आज लेकर के आई हूँ जो आप लोगों को कहना चाहती हूँ। Exam है तो exam की तैयारी ज़रूर रखिए। अगर आप चाहते हैं कि आप वो पाएँ जो आज तक आपने नहीं पाया, अगर आप चाहते हैं कि आप वो पाएँ जो आज तक आपने नहीं पाया, तो आपको वो करना होगा जो आज तक आपने नहीं किया, ठीक है। तो आप उस काम में जुट जाइए, उतनी मेहनत करिए जितनी आज तक आपने कभी नहीं की है, तो ज़रूर डेफिनेटली आप अपनी जो मंजिल है उसको पालेंगे, डेस्टिनेशन तक आप पहुंचेंगे और आपका इजीली exam जो है वो क्लियर हो जाए। इसी आशा के साथ फिर आज की क्लास मैं ख़त्म कर रही हूँ और कल मिलेंगे। और अच्छे नंबर तो आज सबके आए होंगे, नंबर देखने की कोई ज़रूरत नहीं, मुझे पता ही है कि सेवनटीन एटीन के ऊपर ही सबके आए होंगे आज, क्योंकि आप लोगों को ये कराया हुआ चैप्टर था, एक रिवीजन था आप लोगों के लिए और बहुत अच्छा रिवीजन आप लोगों ने दिया। तो इसी तरह से आगे आने वाली क्लास जो होगी वो एक दो दिन बाद थोड़े ज़्यादा question वाली रहेगी। बबलू जी का जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व होगा। कुछ question ऐसे हैं जिनमें अभी भी डिस्क्राइब करना थोड़ा बचा है, इसलिए मैं कम क्वेश्चंस ले रही हूँ, डिस्क्राइब ज़्यादा कर रही हूँ, बट आगे आने वाले समय में जस्ट डबल क्वेश्चंस इसमें से आपके होंगे, मतलब एक दिन में आपके फोर्टी question तक मैं लेके कराऊंगी, ठीक है।
तो बने रहिए fillerform के साथ, और जो भी आप लोगों को दिक्कत होती है उसको प्लीज़ बताइए मुझे, ताकि मैं उस जो भी दिक्कत आपको हो रही है उसके लिए आपकी हेल्प कर सकती हूँ। कोई भी टॉपिक पे आपको प्रॉब्लम है तो आप बिल्कुल बिना किसी झिझक के पूछ सकते हैं। So thank you all of you, good night, take care और ऑल द बेस्ट। अपनी तैयारी बिल्कुल जारी।